आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार दर्शकों, आप देख रहे हैं MNS news network. मैं हूं आपके साथ शीबा शेख। तो आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। आइए एक नजर डालते हैं हेडलाइंस की ओर। अखिलेश यादव से नाराजगी के बीच पल्लवी पटेल ने किसे किया वोट? संग्राम शिक्षा योजना फंड रोकेगी सरकार। हिमाचल में अब सरकार बनाने की कोशिश में जुटी बीजेपी। आइए देखते हैं खबरें विस्तार से। अखिलेश यादव से नाराजगी के बीच पल्लवी पटेल ने किसे किया वोट? सामने आई ये तस्वीर, साफ हुआ सब कुछ। समाजवादी पार्टी की सिराथू से विधायक पल्लवी पटेल ने सपा प्रत्याशी को वोट दिया है। हालांकि इससे पहले अखिलेश यादव और पल्लवी पटेल के बीच खटपट की खबरें सामने आ रही थी, लेकिन इन तमाम खबरों के बीच अब उन्होंने सपा के पक्ष में ही वोटिंग की है। वोटिंग के बाद उन्होंने कहा कि मैंने पीडीए को ही वोट दिया है और मैं हमेशा पीडीए के साथ हूँ। वोटिंग के बाद पल्लवी पटेल ने पत्रकारों से खुलकर बात की और कहा कि मेरी प्रतिबद्धता, मेरे वचन पीडीए है। मैं पीडीए से हूँ, मैंने शुरू से ही पीडीए से बात की और मेरा वोट भी पीडीए को ही गया है। मेरे वजूद में धोखा नहीं है, मैं धोखा और गद्दारी नहीं कर सकती। मैंने पीडीए को वोट किया है, मैंने खुलकर और दिखाकर रामजी लाल का सुमन को वोट दिया है। मैं पीडीए में थी और भविष्य में भी रहूंगी। पीडीए मेरी आत्मा और जान है, इसीलिए लड़ाई लड़ती रहूंगी। सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव से फोन पर हुई गर्मा गर्मी पर भी पल्लवी पटेल ने जवाब दिया और कहा कि मैं झगड़ कर ही हक लेती हूँ, मेरा उन पर हक है, मैं उनसे झगड़ कर बात कर सकती हूँ। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। संग्राम शिक्षा योजना फंड रोकेगी सरकार, पैसा लेने के बावजूद योजना पर अमल नहीं करने की सजा। वित्त मदद लेने के बाद भी मनमानी और लंचल रवैया दिखाकर 6 राज्यों को भारी पड़ने वाला है। दरअसल केंद्र सरकार शिक्षा और सियासत करने के साथ ही कोताही बरतने वाली दिल्ली, पंजाब समेत 6 राज्यों पर लगातार लगाने की तैयारी कर रही है। ये राज्य स्कूली शिक्षा के लिए संग्राम शिक्षा योजना के फंडिंग तो लेते हैं, लेकिन योजनाओं को लागू नहीं कर रहे हैं। इसे दिल्ली, पंजाब, तमिलनाडु, ओडिशा, पश्चिम बंगाल, केरल और मध्य प्रदेश सरकार ने नई शिक्षा नीति एनपीसी 2020 की सिफारिश के तहत पीएम स्कूलों के लिए शिक्षा मंत्रालय के साथ बार बार नोटिस भेजने के बावजूद समझौता हस्ताक्षर से इनकार कर दिया है। अब ऐसे में राज्यों को संग्राम शिक्षा योजना में मिलने वाले पैसा नहीं दिया जाएगा।
सूत्रों के मुताबिक NCP 2020 के तहत ही सरकार स्कूलों की शिक्षा की गुणवत्ता से सुधार, इंफ्रास्ट्रक्चर और आम छात्रों को अच्छी शिक्षा देने के लिए मकसद से पीएम श्री स्कूलों को शुरू किया गया है। इसके लिए संग्राम शिक्षा योजना के तहत केंद्र सरकार फंडिंग दे रही है। इसमें सरकार स्कूलों को पीएम श्री स्कूल के बदले से बदलाकर उनके सारा खर्च केंद्र की ओर से दिया जाता है। आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। हिमाचल में अब सरकार बनाने की कोशिश में जुटी बीजेपी, थोड़ी देर में राज्यपाल से मिलेंगे जयराम ठाकुर। हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस सरकार पर संकट के बाद मंडरा रहे हैं। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक सूत्रों ने बताया कि जयराम ठाकुर की अनुयायी वाली बीजेपी विधायक दल के नेता राज्यपाल से मुलाकात करेंगे तो ये दावा करते हुए विश्वास मत की मांग करेंगे कि कांग्रेस सरकार ने विधानसभा से बहुमत गंवा दिया है। जयराम ठाकुर ने कहा कि सरकार सत्ता में रहने के लिए नैतिक अधिकार खो चुकी है। विधायक दल को हमारी बैठक नियमित होगी। प्रदेश में सियासी घटनाक्रम के बारे में जानकारी देने हम लोग राजभवन जा रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि मार्शल ने विधायकों के साथ गलत व्यवहार किया। उधर अपने विधायकों से नाराजगी को देखते हुए कांग्रेस भी एक्टिव दिख रही है। हिमाचल प्रदेश में राज्यसभा चुनाव में 6 कांग्रेस विधायकों के भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार के पक्ष में वोट करने में कुछ घंटे असंतुष्ट विधायकों को मनाने के लिए पार्टी का शीर्ष नेतृत्व सक्रिय हो गया है। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने 6 विधायकों से बातचीत करने के लिए वरिष्ठ नेता भूपेंद्र सिंह हुड्डा और DK Shivkumar के नियुक्त किया है। इससे हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस सरकार पर संकट गहराने का संकेत मिलता है। पर्यवेक्षकों की नियुक्ति उन खबरों के बीच की गई है कि बीजेपी ने बुधवार सुबह विधानसभा की बैठक से पहले राज्यपाल शिवप्रताप शुक्ला से मुलाकात करने की योजना बनाई है। अब आप हमारे चैनल को मोबाइल ऐप पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS news TV app download करें। आप इसे Insta, high quick, Twitter, Facebook और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप इसे यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, आप इसे लाइव भी देख सकते हैं www.mnsnewstv.com पर। अब वक्त हो चला है दर्शकों ब्रेक का। ब्रेक से लौटने के बाद देखते रहिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। बने रहिए हमारे साथ MNS news TV पर। नमस्कार।
ये है MNS news network और आप देख रहे हैं MNS news.